नमस्कार दोस्तों, प्लास सेवन्त महाराष्टा स्टेट बोर्ड, मैथेमाटिक्स चाप्टर नमबर 9, डारेट प्रोपोर्शन एंड इन्वर्स प्रोपोर्शन, प्रेक्टिसेट 37, में क्वेशन नमबर 1 इसके जो पहले वीडियो हुआ है, उसमें हो चुका है, तो अभी ह हमें क्वेशन नमबर 2 स्वाल करना है, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्रेस्ट है, कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएं, और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें, अब देखें क्वेशन नमबर 2 क्या है, इफ 600 रुपीज बाई 15 बंचेस ऑफ फीड, हाव मैने विल 1280 रुपीज बाई, इसका मतलब, 600 रुपीज में 15 बंचेस ऑफ फीड, फीड का मतलब होता है, उसे हम प्रिड कहते हैं, तो जो भी जानवर हैं, उनका यहाँ पर हो सकता है, अन, तो जो फीड के बंचेस हैं, 15 बंचेस, 600 रुपीज में आते हैं, तो हाव मैने विल 1280 रुपीज बाई, 1280 रुपीज में कितने बंचेस बाई हो सकते हैं, तो यहाँ पर हमें दो कॉंटिटीस फाइंड करनी है, जो हम हमें कॉंटिटी है, मतलब जो भी कॉंटिटी यहाँ पर दी गई है, वो कोंसी है, वो फाइंड करना है, एक तो है रुपीज और दुसरा है नमबर हो बंचेस, अब हमें फाइंड का करना है, हाव मैनी विल रुपीज 1,200 रुपीज बाई, तो हाव मेनी बंचेस, तो हमें जो भी फाइंड करना है, वो हमें निमरेटर में लिखना है, और जो नेक्स्ट कॉंटिटी दी है, वो डिनामेटर में लिखना है, अब यहाँ पर एक रिश्व हमें दिया गया होता है, 600 रुपीज में, 600 रुपीज में, 15 बंचेस, 15 बंचेस, is equal to, बंचेस और रुपीज क रिश्व यहाँ पर इकोल होगा, क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर हम लिखेंगे, it is an, या it is direct variation, यह direct variation है, क्योंकि अगर नमबर आप बंचेस इंक्रीज हो जाएं, तो नमबर आप रुपीज भी यहाँ पर इंक्रीज हो जाते हैं, तो जो भी direct variation होता है, उसमें division constant होता है तो दो quantities का division यहाँ पर constant होगा, तो 15 divided by 600 is equal to, अब देखें क्या होगा, how many will rupees 1280, तो हमें यहाँ पर रुपीज 1280, नमबर आप बंचेस, सपोज यहाँ पर पर्चेस होगे, तो हमें यहाँ यहाँ पर X की value find करने हैं, तो इसके लिए हमें cross multiply करना होगा, 15 into 1280, is equal to 600 into X, अब यह X की value find करने हैं, तो 15 into 1280, divided by 600 से हमें left hand side को divided करना होगा, अब यह X की value यहाँ पर division करने के बाद, यह cancellation करने के बाद आएगी, तो 15 into 15, 15 fours are 60, 15 zeros are 0, 10, 10 cancel होगा, 4 say, 4 three is are 12, 4 two is are 8, 32, 32, to 32 bunches can be bought for piece 1280, 32 bunches can be bought, question number 3, for 9 cows, 13 kg 500 gram of food supplement are required, every day, 9 cows, 9 गाये हैं, तो उनके लिए 13 kg 500 gram of food supplement हर दिन required है, तो एक दिन के लिए इतना food supplement जो हैं, वो 9 cows के लिए useful होता है या उनको लगता है, तो in the same proportion, how much will be needed for 12 cows, तो ऐसे 12 cows को कितना food supplement लगेगा, तो हमें यहाँ पर food supplement के quantity find करनी है, तो यहाँ पर दिखे, यहाँ पर दिखे लिए पर दिखे लिए यहाँ पर दिखे लिए अगर संख्या बढ़ा दी जाए, तो जो उनको food supplement लगने वाला है, वो बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर it is direct variation, तो हम यहाँ पर लिखेंगे it is direct variation, तो ज्यादा steps यहाँ पर ना लेते हुए, simply हम answer यहाँ पर लिखेंगे, यह तो direct variation हुआ, अब direct variation होने की वज़े से यहाँ पर जो ratio होगा, वो constant होगा, अब ratio कैसा होगा दिखे, number of cows और उनको जो लगेगा food supplement उसका ratio, तो हमें food supplement फाइंड करना है, तो numerator में food supplement जो है वो लेना है, उसकी quantity, तो food supplement और denominator में हमें लिखना है, number of cows, number of cows, तो इनका ratio जो होगा, वो equal होगा, सबस्थ अब जो quantity यहाँ पर एक दी गई है, 9 cows के लिए 13 kg 500 ग्राम, तो यहाँ पर 9 cows, 13 kg 500 ग्राम को कैसे लिखना है दिके, 13 kg 500 ग्राम को हमें लिखना है 13, दिके, एक किलो ग्राम में 1000 ग्राम होता है, तो 13 kg में 13,000 ग्राम और यह 500 तो यह 13,500 ग्राम तो पहले हम answer ग्राम में फाइंड करेंगे, फिर 1000 से डिवाइड करके हम किलो ग्राम में फाइंड कर सकता है तो 9 काउज के लिए 13,500 ग्राम जो है वो फूड सप्लिमेंट लगेगा तो 12 काउज के लिए कितना लगेगा? X लगेगा, suppose तो अब फिर cross multiply करना है और X की वाले फाइंड करनी है तो हम यहाँ पे लिखेंगे 13,500 इंटू 12 is equal to 9 इंटू X तो X की वाले फाइंड करनी है तो X को राइट हैंड सेड में रखिए और 13,500 इंटू 12 को 9 से डिवाइड करिए 9 को राइट हैंड सेड में ले जाना है तो X की वाले आएगी 339, 3412 3 बंजा 3 3412, 3515, 3000 अब 4 से 4500 को हमें मल्टिप्लाइ करना है तो 40000, 0000 4520, कैरी 2 4416, प्लस 2 18, तो 18,000 ग्रैम्स तो 18,000 ग्रैम्स का मतलब 18 किलो ग्रैम्स of food supplement is required for 12 cows तो हम यहाँ पर लिखेंगे 18 केजी is equal to देखें, ग्रैम्स को हमें अगर कनोट करना है किलो ग्रैम्स में तो 1000 से डिएड करना पड़ेगा तो 3 जरोज और 3 जरोज चैंसल होंगे और 18 किलो ग्रैम्स यहाँ पर होगा तो 18 केजी of food supplement is required इतना required होगा for 12 counts 12 जुगाएं हैं उनके लिए question number 4 the cost of 12 quintals of soybean is 36,000 रुपीज how much will 8 quintals cost अब soybean की quantity और उनकी cost यहाँ पर 2 quantities है जितना soybean जादा होगा उनकी cost जादा होगी तो यहाँ पर direct variation है तो it is direct variation तो direct variation में जो ratio होता है वो constant होता है जो हमें value find करने how much will 8 quintals cost तो हमें find करने है cost cost को हमें numerator में लेना है अगर हम denominator में भी लेते हैं तो answer उतना ही आएगा जो हम numerator लेने के बाद आएगा लेकिन थोड़ा multiplication या cross multiplication को थोड़ा सहीज होगा अगर हम cross multiply न करते हुए एक number को right hand side में ले जाएं तो ये भी आसन होगा तो cost हमें find करने है और यहां पर soybean का जो weight है weight of soybean इनका ratio हमें लेना है अब देखे 12 quintals का weight 12 quintals का weight 36,000 रुपीज है तो is equal to 8 quintals का weight सबोज एक्स रुपीज होगा तो cross multiply करना है तो 36,000 multiplied by 8 is equal to 12 into x तो x की value find करने है तो 12 से left hand side को dehyde करना पड़ेगा तो 36,000 into 8 dehyde by 12 तो जो x की value होगी वो होगी इन दोनों numbers को 4 से dehyde करना है 4, 3, 12 4, 2, 8 फिर 3 से dehyde करना है 3 वन्जा 3 3 वन्जा 3 2, 6 और ये 3, 0, 0, 0, 0 12 into 2 24,000 रुपीज तो जो 8 quintals of soybean होगा उसकी cost होगी रुपीज 24,000 Question number 5 है 2 mobiles cost 16,000 रुपीज How much money will be required to buy 13 such mobiles 2 mobiles की cost 16,000 है तो ऐसे 13 mobiles की cost कितनी होगी देखिए यहां पर हम डिरेक्ली भी question का answer find कर सकते हैं क्योंकि 2 mobiles की cost 16,000 है तो एक mobiles की cost 8,000 होगी और 8,000 से 13 को multiply करिए 13 ऐसे mobiles की cost यहां पर आसाने से आ जाएगी लेकिन यहां पर जो की direct और इनोर्स variation का question है तो इसलिए हमें variation के इसाब से ही solve करना है तो हमें यहां पर जितने ज़्यादा mobiles होंगे उनकी cost उतनी ज़्यादा होगी तो हमें यहां पर लिखना है it is direct variation यह direct variation है हमें यह क्यों लिखना है क्योंकि आगे questions ऐसी questions आते हैं लेकिन वो इनोर्स variation की भी हो सकते है तो इसलिए हमें पहले लिखना है कौन सा variation है तो direct variation है तो जो find करना है 13 mobiles की cost find करने cost और यहां पर number of mobiles तो जो दो mobiles है number of mobiles 2 उनकी cost है 16,000 तो इसे 8 mobiles की cost कितने होगी शरी 13 mobiles की cost कितने होगी तो हमें फिर cross multiply करना है तो 2 into x यहां पर होगा 2 into x 16,000 into 13 अब यह x की value find करनी है तो 16,000 into 13 को 2 से divide करना है तो 2 से divide करने के बाद यहां पर 2 2 into 2 2 into 16 8,000 into 13 तो 13 needs of 104 और आगी के यहां पर 3 zeros तो 1,004,000 रुपीज ऐसे 13 mobiles की cost होगी 13 mobiles cost रुपीज 1,004,000 तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों प्रेक्टिसेट 37 जो है वो यहां पर समाप्त हो चुका है अब जो next point है वो है inverse proportion जो के हम आगे जो आने वाला वीडियो है नेक्स्ट वीडियो उसमें हम explain करेंगे पहले हम inverse proportion या inverse variation क्या होता है वो देखेंगे फिर उसके बाद प्रेक्टिसेट 38 के questions solve करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वाच करने के लिए हाँ और एक बात है कि अगर कोई doubts आपको हो तो उसके लिए मैं हर संड़े 6 या 7 बज़े के बीच में live sessions शुरू करना सोच रहा हूँ अगर आपको जरूरत है तो आप कमेंट करके जरूर बताए तो आप सभी का और एक बार बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वाच करने के लिए